काट ना सके कभी कोई आपकी पतंग और टूटे ना कभी डोर विश्वास की। छू लो आप जिंदगी की सारी कामयाबियां, जैसे पतंग छूती है ऊंचाइयां आसमान की। मकर संक्रांति की आप तमाम साथियों को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं, बधाई। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त kavi aadi ganesh. कक्षा 11 का नौवां पाठ आरोह पुस्तक का हम प्रारंभ करें उससे पहले कल वाले पाठ से एक सवाल पूछता हूं, जो जामुन का पेड़ अध्याय था। आप बताइए, सवाल जवाब बताइएगा कि पेड़ के नीचे दबे व्यक्ति को किसने खाना खिलाया था? जो पेड़ के नीचे व्यक्ति दब गया था उस दबे व्यक्ति को किसने खाना खिलाया था? कांस्टेबल ने, माली ने, चपरासी ने या फिर क्लर्क ने? किसने खाना खिलाया था? कमेंट करके आप बताइएगा। अनुरोध है आपसे वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, पहली बार देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लो। और जिन भी साथियों ने मेरा अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। कवि <coughs> kavi aadi ganesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है अपना, और जिस पर 3400 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, उस टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना है। kavi aadi ganesh हिंदी सर्च करते हो तो हिंदी आपको देवनागरी में लिखना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। ठीक है, प्रारंभ करते हैं नौवां अध्याय आरोह का। इससे पहले कक्षा 9 और 10 की किताबें हो गई, कक्षा 11 में वितान हो गई, अंतराल हो गई, अभी आरोह चल रही है। सच्ची संस्कृति को दुनिया के हर कोने से प्रेरणा मिलती, माफ करें, सच्ची संस्कृति को दुनिया के हर कोने से क्या मिलती है? प्रेरणा मिलती है। लेकिन वह अपनी ही धरती पर पैदा होती है और उसकी जड़ें जनमन में है जो समाई रहती है। ये उपसंहार लिया गया है भारत की खोज से। ठीक है, उपसंहार की ये पंक्तियां हैं भारत की खोज से। बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू साहब के परिचय से, फिर हम जो ये अध्याय है भारत माता वो देखेंगे। जन्म 1889 में होता है इलाहाबाद में। ठीक है, रचनाओं की बात करें तो मेरी कहानी नाम से इनकी क्या है? आत्मकथा है मेरी कहानी। विश्व इतिहास की झलक, हिंदुस्तान की कहानी, पिता के पत्र पुत्र के नाम, ये हिंदी अनुवाद है इनके। हिंदुस्तान की समस्याएं, स्वाधीनता और उसके बाद राष्ट्रपिता, भारत की बुनियादी एकता, लड़खड़ाती दुनिया, ये लेखों और भाषणों का क्या है संग्रह देखने को मिलता है। इनकी रचनाओं में सारी की सारी चीजें ये है। 1964 में देहांत हो जाता है। देखिए साहब, जवाहरलाल नेहरू का जो जन्म है इलाहाबाद के एक संपन्न परिवार में होता है। पिता बड़े वकील थे इनके।
प्रारंभिक शिक्षा की हम बात करें तो वो घर पर ही हुई। उच्च शिक्षा इंग्लैंड में हेरो तथा कैम्ब्रिज में हुई थी, इन <coughs> विश्वविद्यालयों में हुई। वहीं से इन्होंने फिर वकालत की पढ़ाई की इंग्लैंड के यहाँ से ही। नेहरू पर गांधी जी का बहुत प्रभाव पड़ा। उनकी पुकार पर वे पढ़ाई छोड़कर आज़ादी की लड़ाई में जो जुट गए। गांधी जी कौन? महात्मा गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी जी यूं कह लीजिए। आगे चलकर सन उन्नीस सौ उनतीस में वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के अध्यक्ष बने। तो ध्यान में रखना, उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन क्या बने? अध्यक्ष बनते हैं और पूर्ण स्वतंत्रता की मांग करते हैं। नेहरू का झुकाव समाजवाद की ओर भी है जो रहा। बात करें हम तो सन उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत स्वतंत्र हुआ तो नेहरू जी पहले प्रधानमंत्री बने और भारत के निर्माण में अंत तक है जो जुटे रहे। उन्होंने देश के विकास के लिए कई योजनाएं बनाई, जिनमें आर्थिक और औद्योगिक प्रगति तथा वैज्ञानिक अनुसंधान से लेकर साहित्य, कला, संस्कृति आदि क्षेत्र जो शामिल थे। इन सभी क्षेत्रों में इन्होंने जो योजना बनाई और काम किया। नेहरू जी बच्चों के लिए चाचा नेहरू के रूप में जाने जाते थे, चाचा नेहरू के रूप में। शांति, अहिंसा और मानवता के हिमायती थे नेहरू ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व शांति और पंचशील के सिद्धांतों का क्या प्रचार किया? <coughs> विश्व शांति और पंचशील के सिद्धांतों का प्रचार किया किसने? नेहरू जी ने। जो आज वाला पाठ है अपना, जो प्रस्तुत पाठ है, ये हिंदुस्तान की कहानी का पांचवां अध्याय है। हिंदुस्तान की कहानी का पांचवां अध्याय है और अंग्रेजी से भाषांतर हरिभाऊ उपाध्याय ने किया है। अंग्रेजी से इसको भाषांतर किसने किया है? हरिभाऊ उपाध्याय ने किया ट्रांसलेट। इसमें पंडित नेहरू ने बताया है, क्या बताया नेहरू साहब ने इसमें, कि किस तरह देश के कोने-कोने में आयोजित जलसों में जाकर वे आम लोगों को बताते थे कि अनेक हिस्सों में बटा होने के बाद भी हिंदुस्तान एक है, एक अपार फैलाव के बीच एकता के क्या आधार हैं और क्यों भारत एक देश है। ये सारी की सारी बातें हैं जो वो करते हैं इसमें, जिसके सभी हिस्सों की नियति एक ही तरीके से बनती बिगड़ती है और यही पूरे पाठ की क्या विषय वस्तु है। इसी क्रम में पंडित नेहरू ने भारत माता शब्द, शब्द पर भी यह जो विचार किया है और उनका निष्कर्ष है कि भारत माता की जय का मतलब है यहाँ के करोड़ों करोड़ लोगों की जय। कहने की जरूरत नहीं कि अपने छोटे आकार के बावजूद इस लेख का कथ्य अत्यंत विराट और प्रस्तुतिकरण पहना बहुत धारदार है। तो एक तरीके का लेख है ये भारत माता, भारत माता, ठीक है। देखिए साथियों, अक्सर जब मैं एक जलसे से दूसरे जल, जलसे में जाता होता, <coughs> नेहरू बता रहे हैं ये बात कि अक्सर जब मैं एक जलसे से एक कार्यक्रम से दूसरे कार्यक्रम जुलूस में जाता होता और इस तरह चक्कर काटता रहता होता, तो इन जलसों से मैं अपने सुनने वालों से अपने इस हिंदुस्तान या भारत की जो चर्चा करता, जिन जिन लोगों से मैं मिलता, जहाँ जहाँ भी जाता, इस हिंदुस्तान की, भारत की है जो मैं चर्चा किया करता। भारत एक संस्कृत शब्द है और इस जाति के परंपरागत संस्थापक के नाम से जो निकला हुआ है। मैं शहरों में ऐसा बहुत कम करता क्योंकि वहाँ के सुनने वाले कुछ ज़्यादा सयाने थे, ज़्यादा सयाने थे यानी कि ज़्यादा ही क्या थे, समझदार थे, और उन्हें दूसरे ही किस्म की गीज़ा की जो ज़रूरत थी, यानी <coughs> दूसरे प्रकार के खुराक की, दूसरे प्रकार के भोजन खाद्य की जो ज़रूरत थी। गीज़ा यानी होता है खुराक कह सकते हो, भोजन कह सकते हो, ठीक है, उस प्रकार जरूरत थी उनको, उसी प्रकार से मैं <coughs> समझाता, संवाद करता उनसे। लेकिन किसानों से जिनका नज़रिया महदूद था, किसानों से जिनका नज़रिया क्या था, महदूद था यानी सीमित, महदूद का अर्थ होता है जिन किसानों का नज़रिया क्या सीमित था, मैं इस बड़े देश की जो चर्चा करता। किसानों के यहाँ पर वो जाते तो इस देश की चर्चा करते, देश के बारे में चर्चा करते, और शहरों में जाते तो उनका वहाँ पर बात करने का थोड़ा सा नज़रिया वो चेंज कर देते थे, अपना दृष्टिकोण बदल देते थे। जिसकी आज़ादी के लिए हम लोग कोशिश कर रहे थे, और बताता कि किस तरह देश का एक हिस्सा दूसरे से क्या जुदा हो, जुदा अलग होते हुए भी क्या हिंदुस्तान एक था। मैं उन मसलों का जिक्र करता, उन बातों का जिक्र करता, उन मुद्दों का जिक्र करता जो उत्तर से लेकर दक्षिण यानी दक्षिण तक और पूरब से लेकर पश्चिम तक किसानों के लिए यकसा थे। यकसा थे मतलब एक समान थे, यकसा का मतलब एक समान थे। और स्वराज्य स्व, <coughs> स्वराज्य का भी है जो जिक्र करता, जो थोड़े लोगों के लिए नहीं बल्कि सभी के फायदे के लिए जो हो सकता था। मैं उत्तर पश्चिम में खैबर के दर्रे से लेकर धुर दक्षिण में या दक्षिण में कन्याकुमारी तक की अपनी यात्रा का है जो हाल बताता। उत्तर पश्चिम में, उत्तर में पश्चिम, उत्तर पश्चिम में खैबर के दर्रे से लेकर धुर दक्षिण के यहाँ तक का यह जो हाल बताते कि यहाँ पर ऐसा, यहाँ पर ऐसा। और ये कहता कि सभी जगह जो किसान है ना, मुझसे एक से सवाल करते हैं, क्या? क्योंकि उनकी जो तकलीफें हैं वो एक सी थी, यानी गरीबों गरीबों, कर्जदारों, पूंजीपतियों के शिकंजे, जमींदार, महाजन, कड़े लगान और सूद, पुलिस के जुल्म और ये सभी बातें जो गुथी हुई थी। या तो सभी जगह किसानों का एक ही हाल था, क्या? जमींदार महाजन के यहाँ से कर्जे से वो त्रस्त थे बिल्कुल, और पुलिस के जुल्म से, लगान से, जो पूंजीपति है उनके शिकंजे में थे, मतलब किसानों की कहीं ना कहीं समस्याएं एक सी देखने को मिलती उन्हें। उस ठड्डे के साथ, उस ठड्डे के साथ यानी उस बोझ के साथ जिसे एक विदेशी सरकार ने हम पर क्या लाद रखा था, और इनसे छुटकारा भी सभी को है जो हासिल करना था, इन सभी किसानों को, पूरे देशवासियों को। मैंने इस बात की कोशिश की कि लोग सारे हिंदुस्तान के बारे में सोचे। मैंने इस बात की कोशिश की, मैंने कौन, जवाहर जी अपने, और कुछ हद तक इस इस बड़ी दुनिया के बारे में भी, जिसके हम एक क्या जुंज है, जिसके हम जुंज है खंड है, भाग है। जुंज का अर्थ होता है खंड या भाग, एक हिस्से हैं। <coughs> मैं अपनी बातचीत में चीन, स्पेन, अबिसीनिया, मध्य यूरोप, मिस्र और पश्चिमी एशिया में होने वाले जो कश्मकशों का है जो जिक्र भी करता रहता है, यानी वो जो भी चीज़ें चलती है उनका जिक्र भी कर ले आता था। मैं उन्हें सोवियत यूनियन में होने वाली जो अचरज भरी तब्दीलियां, जो बदलाव है ना, उनका भी हाल बताता और कहता कि अमेरिका ने कैसी तरक्की की है वो भी जानो आप। ये काम आसान न था, लेकिन जैसा मैंने समझ रखा था वैसा मुश्किल भी न था। इसकी वजह यह थी कि हमारे पुराने जो महाकाव्य थे ना और पुराण थे, कथा कहानियाँ थी, जिन्हें वे खूब जानते थे, उन्हें इस देश की कल्पना है जो करा दी थी कि ये देश क्या है। और हमेशा कुछ लोग ऐसे मिल जाते थे जिन्होंने हमारे बड़े बड़े तीर्थों की जो यात्रा कर रखी थी, तो उनसे भी मुझे <coughs> कई सारे अनुभव प्राप्त होते थे। जो हिंदुस्तान के चारों कोनों पर है, या हमें पुराने सिपाही मिल जाते जिन्होंने पिछली बड़ी जंग में या और धावों के सिलसिले में विदेशियों में क्या नौकरियां की थी, सर्विस की थी। सन तीस के बाद जो आर्थिक मंदी पैदा हुई थी उसकी वजह से दूसरे मुल्कों के बारे में मेरे हवाले उनकी समझ में जो आ जाते थे कि कहाँ पर क्या कुछ चल रहा है वो मैं समझाता, समझ में आ जाते थे उनके। कभी ऐसा भी होता कि जब मैं किसी जलसे में पहुंचता तो मेरा स्वागत भारत माता की जय इस नारे से जोर के साथ जो किया जाता था। तो ये सवाल पूछा जा सकता है कि नेहरू जी जब किसी जलसे में पहुंचते तो उनका स्वागत किस जय नारे के साथ में होता था? तो भारत माता की जय इस नारे के साथ में होता था। मैं लोगों से अचानक पूछ बैठता कि इस नारे से उसका क्या मतलब, इस नारे का मतलब बताओ, ये भारत माता कौन है जिसकी वे जय चाहते हैं? मेरे सवाल से उन्हें कुतूहल और ताज्जुब होता। <coughs> कुतूहल यानी उत्सुकता होती, आश्चर्य होता उनको, ताज्जुब यानी आश्चर्य होता। और कुछ जवाब न बन पड़ने पर वे एक दूसरे की तरफ, मेरी तरफ जो देखने लग जाते। मैं सवाल करता ही रहता। आखिर एक हट्टे कट्टे जाट ने, बिल्कुल हष्टपुष्ट जाट ने, जो अनगिनत पीढ़ियों से किसानी करता आया था, जवाब दिया कि भारत माता से उसका मतलब धरती से है। कौन सी धरती?
तो ये पूछा जा सकता है कि भारत माता से मतलब उनका मतलब किसे धरती से है, तो ये कौन कहता है? घट्टा कट्टा जाट। कौन सी धरती? खास उनके गांव की धरती या जिले की या सूबे की या सारे हिंदुस्तान की धरती से उनका मतलब बताओ। इस तरह सवाल जवाब है जो चलते रहते, यहाँ तक कि वे ऊब कर मुझसे कहने लगते कि मैं ही बताऊं। अब सुनने वाले परेशान होते कि अब आप ही बताओ यार। मैं इसकी कोशिश करता और बताता कि हिंदुस्तान वह सब कुछ है जिसे उन्होंने समझ रखा है, लेकिन वह इससे भी बहुत ज़्यादा है। हिंदुस्तान के नदी और पहाड़, जंगल और खेत जो हमें अन्न देते हैं, ये सभी हमें अजीज हैं, प्रिय हैं। लेकिन आखिरकार जिस जिनकी गिनती है <coughs> वह है हिंदुस्तान के लोग और उनके और मेरे जैसे लोग जो इस सारे देश में फैले हुए हैं। और भारत माता दरअसल यही करोड़ों लोग हैं। इनके अनुसार, नेहरू जी के अनुसार भारत माता कौन है? भारत माता दरअसल यही करोड़ों लोग हैं और भारत माता की जय से मतलब हुआ इन लोगों की जय। ये जरूर दो पंक्तियाँ ध्यान में रखना, यहाँ सवाल अक्सर यानी कि पूछा जा सकता है, अच्छा सवाल बन सकता है। मैं उनसे कहता क्या कि तुम इस भारत माता के अंश हो, तुम ही इस भारत माता के अंश हो, एक तरह से तुम ही भारत माता हो, लोगों को कहते ही है। और जैसे जैसे ये विचार उनके मन में बैठते, उनकी आंखों में चमक आ जाती, इस तरह मानो उन्होंने कोई बड़ी है जो खोज कर ली हो। <coughs> तो ये एक लेख था, अध्याय था छोटा सा। शब्द शब्दार्थ देख लीजिए, बता देता हूँ मैं आपको, वैसे तो सारे मैंने बता दिए हैं आपको। सयाने, समझदार, गिजा यानी खुराक, भोजन, नज़रिया, दृष्टिकोण, महदूद महदूद यानी सीमित, ये सब देकर पूछा जा सकता है अर्थ। मसला, मुद्दा, यकसा यानी एक समान, टड्ढे यानी बोझ, तब्दीली या परिवर्तन, जुज यानी खंड या भाग, कश्मकश यानी उहापोह की स्थिति, हवाले, संदर्भ, कुतूहल, उत्सुकता, ताजुब, आश्चर्य, हट्टे कट्टे यानी हष्टपुष्ट, अजीज, प्रिय, दरअसल, वास्तव में, जलसा, समारोह, दावा यानी आक्रमण। तो ये था अपना अध्याय। कैसा लगा कमेंट करके बताना और जो सवाल पूछा उसका भी उत्तर देना। लाइक कर दीजिए वीडियो को, शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों के साथ। पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि हर वीडियो की सूचना <coughs> मिलती रहे। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगा। कवि और सर्च करते हो तो kavi aadi ganesh हिंदी, हिंदी आपको देवनागरी में लिखना है, kavi aadi ganesh हिंदी इस नाम से सर्च करोगे, जिस पर चौंतीस सौ से ज़्यादा लोग जुड़े हैं, उस चैनल को आपको ज्वाइन करना है। और पढ़ाई से संबंधित मैं मोटिवेशनल वीडियो डालता रहता हूँ। मेरा एक दूसरा चैनल है आदि की आवाज़, यूट्यूब चैनल है दूसरा, आदि की आवाज़, आदि की आवाज़ नाम से दूसरा यूट्यूब चैनल, जिस पर पढ़ाई से संबंधित मोटिवेशनल वीडियो डालता हूँ। कल भी मैंने एक वीडियो डाला था कि पढ़ाई में मन लगाने के क्या-क्या तरीके हो सकते हैं, आठ दस तरीके बताएं, उनको फॉलो कीजिए, आपकी अच्छी पढ़ाई होने लगेगी। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।